काला साया कि अचानक एक बहुत गंदी सी बास पूरे घर में फैल जाती है ये बद्बू और ये आवाजे ये कौन हासरा है मा? ये बड़ो सीना हमारे थोड़े अलग से है कहां हम शा काहारी और ये मास बच्छी खाने वाले छोड़ तु ध्यान मत दे और ग्रह प्रवेश कर और हाँ बहु अपनी सास की एक बात हमेशा याद रखना इन पडोसियों से तो कभी बात नहीं करेगी अच्छे लोग नहीं है ये अपनी सास की ये बात मानेगी ना बेटा? हाँ मा, जो आपकी मर्जी, मैं उनसे बात नहीं करूँगी अगले दिन प्रिया अपनी पहली रसोई बनाने रसोई घर में जाती है ये छोकी बास तो नाक में जा रही है एक काम करती हो, खिड़की खोल देती हो प्रिया खिड़की खोलने जाती है इतने जाले? लगता है इस खिड़की को कभी खोला ही नहीं गया पर ऐसा क्यों? ओ, नौन वेज की स्मेल आती होगी न दो मिनिट के लिए खोल लेती हूँ फिर बंद करतोंगी प्रिया खिड़की खोलती है, खिड़की खोलते ही उसके नजर सामने वाले घर की खिड़की पर पड़ती है, जहां एक लड़की खड़ी होती है हाथों में मैंदी, लाल रंगी साड़ी, बिल्कुल सची धजी मानो प्रिया की तरह ही वो भी नई नवेली बहु हो वो प्रिया को देख कर मुस्कराती है हे भगवान, माने तो इनसे बात करने को मना किया था प्रिया फॉरन ही खिड़की बंद कर देती है और तवे पर चड़े रूटी की और देखने लगती है पर वहां रूटी नव होकर मचली पड़ी होती है ये क्या? पहली ही रसुई में इतनी बड़ी गलती हे भगवान, अब मैं क्या करूँ? प्रिया बहुत दर जाती है और फॉरन रसुई की सफाई करने और फिर सभी के लिए खाना बनाने लग जाती है जब वो सब को खाना परुस्ती है सब तो ठीक है, मैं बेकार में चिंता कर रही थी हे भगवान, ऐसे ही पास अपनी क्रिपा बनाए रखना रात की बाग जब सब सू रहे होते हैं तब प्रिया को पायल की आवाज सुनाई दिती है जिससे उसकी आँख खुल जाती है ये पायल की आवाज कहां से आ रही है? प्रिया उठकर उस आवाज के पीछे चट के सेडियों तक जाती है तब ही उसे बच्चे के रोने की आवाज आती है प्रिया चट पर जाती है तो क्या देखती है? वही लाल साड़ी वाली लड़की अपनी गोद में एक नवजात बच्चे को घुमा घुमा कर सुला रही है तब ही प्रिया की नजर उसके पेट पर पड़ती है ओ गाड ये तो प्रेगनेंट भी है सुनिए बच्चा सो नहीं रहा है क्या? मैं कुछ मदद करूं सुनिए की गोद से बच्चा हाथ मार कर प्रिया की गोद में आने को छट पटाने लगता है दोनों घर अगर बगल में बने होने के कारण प्रिया उस बच्चे को गोद में ले लेती है प्रिया के पास आती ही वो सू जाता है बच्चे का वुस पर्ष रात भर प्रिया भूलने ही पाती और अगली सुबव उच्छत पर कपड़े सुखा रही ही होती है तब ही उसे एक औरत इशारा करके बुलाती है स्नीहा कह रही थी बाबू तुम्हारी गोद में आती ही सो गया मैं गौरी स्नीहा की मा हूँ बहु घर आना बाबू को खिला भी लेना शाम को जब घर पर कोई नहीं रहता बच्चे से मिलने के लिए प्रिया छिप कर अपनी पडोसन के घर चली जाती है और कुछ देर बच्चे को खिला कर वापस लौटाती है इसके कुछ दिन बाद ही प्रिया को पता चलता है कि वो मा बनने वाली है ममता की खुशी का छिकाना नहीं रहता माजी पता नहीं क्यों उल्टी आ रही है प्रिया भागती हुई वाश्रूम में जाती है तो हारी और लाल रूंकी उल्टी करती है उस उल्टी में से कीड़े निकलते है ये क्या? खूल और ये कीड़े? मा! मा! प्रिया के आवाज सुनकर मंता दौड कराती है पर बेजिन में कुछ नहीं होता प्रिया हग की बक्की रह जाती है ये सब क्या हो रहा है प्रिया घबरा जाती है और अपने कमरे में जाकर सोजाती है डर के कारण वो इतनी ठक जाती है कि उसकी आख लग जाती है प्रिया के पेट पर एक पांच महिने की बच्ची बैठी हुई थी, जो बुरी तरह जली हुई थी मा, तुम ही मुझी लाई ना अपने पेट में मैं तुमारी मा नहीं हूँ, कान हो तुम मा, देखो मैं चल गई बुरी तरह से, छे मैंने पेट में रहने को भी मुझी नहीं मिला सेला दो ना मा बचाओ, बचाओ, मा ममता दोड़ कर कमरे में आती है, प्रिया की बाते सुनकर वो सब समझ जाती है तु कहीं बगल वाले घर में तो नहीं जाकर आई ना बहु, मुझी माफ कर तो मैं गई थी मा उस घर में सब मरे हुए हैं बहु, कई साल पहले इस दिहां उस घर में बहु बन कर आई थी कुछी दिन में वो एक बच्चे को जनम देने वाली थी पूरा घर बच्चे के आने की खुशी में खोया था, कि एक दिन अचानक उस घर में आग लग गई सब बुरी तरह जल कर मर गए गौरी आज भी दादी बनने का इंतजार कर रही है और इसलिए स्निहा ने अपना अजनमा बच्चा तुम्हारी कोक में डाल दिया ममता ये कह रही होती है के पीछे से उसके पैरों को इक बच्चा पकड़ लेता है दादी, दादी मा, निहां की गोद में यही बच्चा था, ये बच्चा कौन है फिर? तेरी मोट है तेरी भी दादी जिस जिसका ममता को डर था वही हो क्या ममता निवास के उपर मौत ने जादर बिछा दी थी प्रिया का पेट ऐसे बढ़ जाता है मानो नव मैने का हो दो हाथ उसकी पेट से बहा निकलते हैं बहु, संतोश को फोन कर, किसी पंडिजी को बुला बहु प्रिया का पती भागता हुआ घर आता है ये तो होना ही था मा तेरा बाप तेरे सामने आ गया तो तु से नहीं पा रही है इसने हाँ घर में आग लगी नहीं थी मा ने लगाई थी प्रॉपर्टी की लारश में और वो बच्चा मेरी पहली पत्नी का बच्चा है मेरा बेटा जो कि उस आग की चपेट का शिकार हो गया था मैंने तुमसे ये सब मा के कहने पर छुपाया था मुझे माफ कर दो प्रिया तुम तुम अगर चाहो तो यहां से जा सकती हो मैं तुम्हें किसी भी बंदन में रखना नहीं चाहते मेरी शादी हुई है आपसे मैं आपको छोड़ नहीं सकती पर उससे पहले हमें इस निहा उसकी मा और बच्चे की आत्मा की शांती करवानी होगी संतुष और ममता गौरी की घर जाते हैं अंदर सब कुछ जला हुआ होता है जमेन पर जली हुई लाशें बिखरी हुई थी ममता रो रो कर अपनी करनी की माफी गौरी से मांगती है प्रियास निहा की घर वालों का अंतिम संसकार करवा दीती है और ममता निवास फिर से आत्माओं के साए से मुक्त हो जाता है उमीद है कि आपको हमारी ये कहानी पसंद आई होगी क्रिपया हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और सभी अपडेट्स के लिए बेल आइकन जरूर क्लिक करें और हाँ विडियो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा बाई बाई